Hello my YouTube family, welcome back to my channel Riyafam. तो आज मैं सुबह सुबह जा रही हूँ राजभवन। राजभवन क्यों? राजभवन में लगा हुआ है एग्जीबिशन, जो कि बहुत ही प्यारा एग्जीबिशन है। राजभवन आपका लोकेटेड है महात्मा गांधी मार्ग पे। तो यहाँ पे ये थ्री डेज़ की एग्जीबिशन थी, जो कि स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट थी। तो यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे आपको एग्रीकल्चर से रिलेटेड, स्टार्टअप से रिलेटेड कई सारी नॉलेज मिल जाएगी। अगर आप कोई स्टार्टअप बिजनेस करना चाहते हो तो यहाँ आपको आपको कई सारे आइडिया मिलेंगे। जैसे आप यहाँ देख रहे हो कि ये अंकल के पास कई सारे डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर्स थे। यहाँ पे आपको कई सारे सीड्स भी देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको हर एक चीज़ें एग्रीकल्चर से रिलेटेड ज़्यादा चीज़ें दिख जाएंगी। तो यहाँ पे मैं और चीज़ें explore करने जा रही हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे कि बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें मिलेंगी। अगर आप एक एग्रीकल्चर के लिए स्टूडेंट हो तो आपको यहाँ पे ज़रूर विज़िट करना चाहिए। मैं एक एग्रीकल्चर की स्टूडेंट हूँ, तो मुझे यहाँ आके तो इतनी इतना अच्छा लगा कि मुझे अलग-अलग चीज़ें देखने को मिली। और यहाँ का आपको इतना ब्यूटीफुल लोकेशन है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये पूरा जैसे ही आप एंटर करोगे, ये पूरा बड़ा सा ग्राउंड है, जिस ग्राउंड में मतलब ये आप पूरा फ्लावर शो लगे हुए थे। यहाँ पे अलग-अलग बच्चे यहाँ पे एक फ्लावर शो में पार्टिसिपेट किए थे। यहाँ पे एक्चुअली प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन भी था कि अगर आपका एग्जीबिशन में अगर आप फर्स्ट सेकंड थर्ड आते हो तो उसमें भी आपको प्राइज़ मिलेगा। तो यहाँ ने काफ़ी बच्चों ने, कई सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया गया था, जिसने बिज़नेस स्टार्टअप किया है अभी, तो वो यहाँ पे एग्जीबिशन में आए हुए थे। ये जैसे आप देख रहे हो कई सारे यहाँ पे एज शॉप लगे हुए हैं। तो ये आगे आपके वीडियो में पता चलने वाला है कि किस किस चीज़ के शॉप हैं। तो आप देखो ये बहुत ही बड़ा था, तो व्लॉग में, एक व्लॉग में कलेक्ट करना चीज़ों को बहुत मुश्किल हो गया था। तो इसकी कई सारी आपको सीरीज़ मिलेंगी, तो आप एंजॉय करना। बहुत मस्ती हुई थी यहाँ पे और बहुत मज़ा आएगा आपको देखने में, और नॉलेज भी काफ़ी मिला। और यहाँ पे चीज़ों को सीखने के लिए भी बहुत कुछ चीज़ें थी। और यहाँ पे तो आपकी आंखें नहीं थकेंगी, इतने अच्छे अच्छे फ्लावर्स आपको देखने को मिलेंगे और इतना प्यारा लग रहा था। जैसे आपको यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है, जैसे आर के चैटर्जी, जैसे आपको कोई भी फ्लावर है वो कहाँ की वैरायटी है, कहाँ पे ग्रो कराई जाती है, ये सब चीज़ें इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी। और किसके किसने ग्रो कराई है, ये सब भी चीज़ें पता चलेंगी। जैसे ये देखो आप, कितना फ्लावर ब्यूटीफुल बना हुआ है। ये सारी चीज़ें आपको फ्लावर से ही बनी हुई दिखेंगी। इतने प्रिटी प्रिटी थे, मतलब आप देख के आपका दिल खुश हो जाएगा। ये देखिए आप, जैसे राजभवन का बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख रहे हो जैसे यहाँ जय श्री राम का ये बना हुआ है। सब चीज़ें फ्लावर से बनी गई थी। ज़्यादातर यहाँ पे चीज़ें आपको फ्लावर से बनी दिखेंगी। ये बर्ड्स, ये भी फ्लावर से आपको बनी हुई दिखेंगी।
यहाँ पे आप ये देखिए, ये प्रॉपर चीज़ें मेंशन की गई हैं कि यहाँ पे डिवाइडेशन है, ये माउंटेन टाइप में फ्लावर ग्रो कराए गए हैं, शेप साइज़ प्रॉपर मेंटेन किया गया है इसको। आप देख सकते हो कि कोई भी पोर्शन में आपको प्रॉपर प्योर प्रूनिंग वगैरह सारी चीज़ें बहुत सही अच्छे तरीके से हुई हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये सारी चीज़ें बहुत प्यारा था। ये फ्लावर से बना हुआ है, ये सेल्फी पॉइंट, वीडियोज़ यहाँ लोग बना रहे थे, तो ये काफ़ी अच्छा था मुझे लगा था। यहाँ पे आपको कई सारी ऐसी मिल जाएंगी सेल्फी पॉइंट्स टाइप। तो ये आप देख रहे हो ये फ्लावर, ये इतने प्यारे बने हुए थे, ये ओम, ये सारी चीज़ें बहुत प्यारा था, फ्लावर से बने हुए थे। यहाँ पे तो ये आप देख रहे हो ये फ्लावर बहुत सुंदर सुंदर थे। उसके बाद से अलग-अलग टेक्निक से अलग-अलग तरीके से इसको ग्रो कराया गया था। लेकिन मुझे सबसे प्यारा लगा था जिस तरीके से यहाँ इसकी मेंटेनेंस, प्रूनिंग, जिस तरीके से फ्लावरिंग की की गई थी, वो देखकर काफ़ी एकदम खुशी और काफ़ी पीसफुल लग रहा था। यहाँ पे भी आप देख रहे हो कि किस तरीके से छोटे-छोटे पॉट्स में यहाँ पे रिपॉटिंग करती, रिपॉटिंग करी जाती है प्लांट्स की। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें ऐसे ग्रो कराई जाती हैं। तो ये एग्जीबिशन आपको ईयर में तीन दिन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप आ सकते हो। तो स्टूडेंट्स के लिए तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप यहाँ पे आके ज़रूर विज़िट करो। आपको कई सारी नॉलेज यहाँ देखने को मिलेगी और यहाँ पे आपको काफ़ी मज़ा भी आने वाला है। मैंने बहुत मस्ती की, मैंने बहुत यहाँ से नॉलेज गेन की, आप भी कर सकते हो। यहाँ पे आप देख रहे हो जैसे ये फाउंटेन टाइप, यहाँ पे भी बहुत ब्यूटीफुल लग रहा था ये। आगे मैं व्लॉग में आपको काफ़ी कंटिन्यूस व्लॉग में आपको चीज़ें दिखाती रहूँगी। एक व्लॉग में मैं सारी चीज़ें आपको नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि व्लॉग काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो फिर आपको एंटरटेनमेंट तो चाहिए ही चाहिए। तो नेक्स्ट व्लॉग ज़रूर देखिएगा, उसमें आपको काफ़ी चीज़ें पता चलेंगी। और कई सारी मस्ती भी हम लोगों ने की थी, मैं और मेरी फ्रेंड साथ में थे तो हम लोगों ने काफ़ी मस्ती की। ये आप देख रहे हो जैसे फ्लावर से ये हनुमान जी, सीता जी, ये काफ़ी अच्छा बनाया गया था। मतलब आप देखोगे तो आपको मन करेगा आप देखते ही रह जाओ, इतना ब्यूटीफुल था। अच्छा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि ये जो फ्लावर से बनी गई है ये कौन है, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं चाहती हूँ कि सबसे पहले कौन आंसर देता है कि ये किस चीज़ की है। मुझे खुशी होगी कि आपने कमेंट में एटलीस्ट आंसर तो दिया कि क्या चीज़ है ये। तो ये देख रहे हो आप, ये पूरा फ्लावर, ये सारी चीज़ें, मतलब घूमने में बहुत मज़ा आया। बिल्कुल आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप दो तीन घंटा यहाँ पे रह लिए तो आपको लगेगा कि यार बहुत ही मज़ा आया यहाँ पे, मैंने बहुत कुछ चीज़ें सीखी। बिल्कुल एकदम इंटरटेनिंग और इतना मज़ेदार प्लेस है ये।
ये देख रहे हो आप, आपकी आँखें थकने नहीं वाली हैं। यहाँ पे इतना सुंदर सुंदर चीज़ें हैं। यहाँ पे आपको फ्लावर्स, अगर आप होम डेकोरेशन और होम डेकोर की चीज़ों में बहुत इंटरेस्ट रखते हो तो आपको बहुत ये चीज़ प्लेस ये इतना पसंद आएगा कि ये देख रहे हो आप, ये सारी एग्जीबिशन है, ये सारी चीज़ें मैं एक्सप्लोर करूँगी आपको नेक्स्ट वीडियोज़ में। तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इन्जॉय करते रहिएगा व्लॉग। तो ये देखिए, ये काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कलर के आपको अलग-अलग वैरायटी यहाँ पे सब कुछ मिलेगा। ऐसी ऐसी चीज़ें मैंने यहाँ पे खुद ऐसे ऐसे वेजिटेबल्स देखे जो कि अलग-अलग वैरायटी के थे, अलग-अलग जगह पे ग्रो कराए जाते हैं। तो मुझे ये सब देखने में इतना मज़ा आ रहा था। मुझे तो, मैं खुद एग्रीकल्चर की स्टूडेंट हूँ, तो मुझे ये सब चीज़ें इतनी अच्छी लगी कि मैं एज ए बिज़नेस पॉइंट से मैं कई सारे मुझे आइडियाज़ थॉट मेरे अंदर डेवलप हुए। जैसे आप ये देख रहे हो, यहाँ पे मशरूम ट्रेनिंग की नॉलेज दी जा रही थी और यहाँ पे जैसे कोई मशरूम ट्रेनिंग कर कर यहाँ बिज़नेस स्टार्टअप कर सकता है। तो ये देखो,
मशरूम का व्यवसाय है इसको बहुत पानी की आवश्यकता नहीं होती, न सारी ज़मीन की आवश्यकता होती है।
यहाँ पे ये सर बता रहे थे कि जैसे अगर आप मशरूम फार्मिंग करना चाहते हो तो आपको बहुत ही लेस अमाउंट में, काफ़ी प्लॉट लेस अमाउंट में ये बहुत ईज़िली ग्रो कराया जा सकते हैं।
और इसका माध्यम जो होता है वो गेहूँ का भूसा हो या जो पराली होती है।
मशरूम को आप डार्क रूम में, स्पेशली ऑस्टर मशरूम को आप ईज़िली ग्रो करा सकते हो। उसका बिज़नेस काफ़ी अच्छा है अगर कोई बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहा है तो। तो ऑस्टर मशरूम की सेलिंग बेसिकली 200 ग्राम 80 से 90 रुपीज़ में आप सेल कर सकते हो। रूफ ग्रो करा सकते हो, रूफ।
सर ले लिया।
अच्छी खासी सब्सिडी मिल रही है और बहुत ही पारदर्शी क्रियान्वयन है।
और इसमें यह है कि
ये जीजीआरसी मॉडल।
पूरे साल यूज़ कर सकते हैं और अच्छे प्रोडक्ट अगर बनते हैं और अच्छी उसकी ब्रांडिंग पैकेजिंग करके।
मुझे यहाँ फिर उसके बाद से मैं बाहर निकल रही, यहाँ पे मुझे कई सारे आइडियाज़ मिल रहे थे, थॉट्स मेरे अंदर आ रहे थे बिज़नेस के लिए। तो मैं यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख रही थी कि किस तरीके से लोग बिज़नेस कर सकते हैं। मशरूम फार्मिंग का भी बिज़नेस बहुत अच्छा है। मुझे वहाँ से ये चीज़ नॉलेज मिली कि किस तरीके से अगर आप मशरूम फार्मिंग करते हो तो आप अगर मशरूम आपके सेल भी नहीं हो रहे हैं तो आप उसको नेक्स्ट ईयर के लिए ड्राई करके स्टोर करके फर्दर बॉईल करके यूज़ कर सकते हो। तो ये भी बिज़नेस काफ़ी अच्छा लगा मुझे। तो अगर आप सोचते हो तो इस बारे में फिर कमेंट सेक्शन बताइए कि आप कौन से बिज़नेस के बारे में स्टार्टअप में ज़्यादा सोचते हो और आपको किस चीज़ में इंटरेस्ट है। तो यहाँ पे कई सारे आपको आइडियाज़, बहुत सारे आइडियाज़ अलग-अलग टाइप्स के मिल रहे थे कि किस तरीके का आप बिज़नेस स्टार्टअप कर सकते हो। तो मुझे ये प्लेस काफ़ी अच्छी लगी। एग्जीबिशन कई सारे चीज़ों के यहाँ पे ऑलरेडी लगी हुई थी, जैसे ये देखो आप कितना बड़ा फ्लैग यहाँ पे था। तो ये तो मुझे प्लेस से इतना प्यार हो गया है कि मैं, मुझे लगता है कि मैं हर साल यहाँ पे आना विज़िट करूँगी। मुझे यहाँ टाइम का भी नहीं पता चला कि यहाँ कितना टाइम मुझे लग गया और मैंने इतना एंजॉय किया कि आप आगे वीडियोस में देखना मैं और फ्रेंड, मेरी फ्रेंड ने कितना मस्ती किया यहाँ पे। और ये देखिए, और कई सारी चीज़ें आपको ऐसी ऐसी दिखेंगी जिसको आप देखते ही मन करेगा कि वाह, जस्ट Just looking like a wow exactly. तो यहाँ पे ये आप देख रहे हो, जैसे ये लगे थे रोज़, ये देख रहे हो आप एक रोज़ के एक एक प्लांट्स, ये आप देखो एक एक रोज़ कितना प्यारा ये ऐसे इन्होंने रखा हुआ था। ये एज अ सो पीस के लिए, एज ये देख रहे हो आप, जैसे ये बहुत प्यारा था। ये तो ओवरऑल मुझे यहाँ पे बहुत मज़ा आई।
ओवरऑल मुझे।
इसका ब्लॉग का पार्ट सेकंड भी आएगा। तब तक के लिए चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हिट कर दीजिएगा बेल आइकन को। यहाँ मेरी फ्रेंड आ चुकी है।